चार चीज़ें ऐसी बताऊंगी जिनको अगर आपने डेली बेसिस पे खा लिया और सही बैलेंस में अगर आपने खा लिया तो आपका वजन अगर बढ़ा हुआ है तो कम ज़रूर हो जाएगा, और ये ऐसा कम होगा कि फिर ज़िंदगी में कभी दोबारा बढ़ेगा भी नहीं, यानी कि लाइफ टाइम मेंटेन रहेगा। क्योंकि ये भी एक बहुत बड़ी समस्या होती है कि भाई वजन कम तो हो जाता है लेकिन फिर वापस बढ़ बहुत जल्दी जाता है। जैसे हम किसी डाइट प्लान से बाहर आते हैं, जैसे हम थोड़ा भी ओवर ईट करते हैं तो तुरंत हमारा वजन बढ़ जाता है। लेकिन आज जो ये वीडियो है ये आपको इतनी ज़्यादा हेल्प करेगी वजन कम करने में भी और उसको मेंटेन करने में भी, तो इसीलिए इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखना, एक एक स्टेप को अच्छे तरीके से समझना और इसको अप्लाई ज़रूर करना। विद इन वीक आपका वजन कम हो जाएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप लोग चैनल पे पहली बार आए हैं या फिर आपने अभी तक हमारे channel stay fit with abhilasha को subscribe नहीं किया है तो subscribe जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि इस तरीके की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लगातार हमारे चैनल पे आते रहती हैं। आज जो मैं आपको चार चीज़ें बताने वाली हूँ ये ऐसी चार चीज़ें हैं जो कि आपके खाने की प्लेट को बैलेंस करेंगी। यानी कि आज हम बात करने वाले हैं balanced diet के बारे में, किस तरीके से आपको अपनी डाइट को बैलेंस करना है और जो चीज़ें आप खाते आए हो उन्हीं चीज़ों को सही तरीके से सही प्रोपोर्शन में खा के आप अपना वेट लॉस कर सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहली चीज़ आती है इसमें कार्बोहाइड्रेट्स। देखिए, मैं यहाँ पे कोई बहुत भारी आपको साइंस नहीं पढ़ाने वाली हूँ, बल्कि सिंपल लैंग्वेज में आपको बताने वाली हूँ कि आपके खाने की प्लेट आपको किस तरह से रखनी है। तो यहाँ हम बात कर रहे हैं कार्बोहाइड्रेट के बारे में। तो देखो, कार्बोहाइड्रेट आपका किस किस चीज़ में होता है? आपके रोटी में, चावल में, इवन दाल में भी आपके कार्बोहाइड्रेट होता है, सारे डेयरी प्रोडक्ट्स में आपके कार्बोहाइड्रेट होता है, सारे फ्रूट्स में, वेजिटेबल्स में, सब में कार्बोहाइड्रेट होता है। ठीक है, अब आप कहोगे तो इससे कैसे बचा जाए? तो देखो, कार्बोहाइड्रेट से बचने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि कार्बोहाइड्रेट एनर्जी का बहुत अच्छा सोर्स है जो कि हमारे इंडियन डाइट में होता ही होता है और होना ही चाहिए। क्योंकि जो भी हम ये बोल रहे हैं, चल रहे हैं, फिर रहे हैं, अपने डेली की एक्टिविटीज़ कर रहे हैं, इसके लिए हमें एनर्जी चाहिए और एनर्जी हम लेते हैं कार्बोहाइड्रेट से। लेकिन आपको इसको बैलेंस करना आना चाहिए। अक्सर क्या होता है, हम लोग सबसे ज़्यादा क्वांटिटी में कार्बोहाइड्रेट खाते हैं। हमारा मेन फोकस किस पे रहता है? दाल, चावल, सब्जी, रोटी पे। लेकिन हम इनको बैलेंस नहीं करते। कैसे बैलेंस करना है? मान लीजिए आपने अपना एक प्लेट लिया, इस प्लेट को आप चार हिस्सों में बांट लीजिए। ठीक है, अब इन चार हिस्सों में से अपना एक पोर्शन आप कार्बोहाइड्रेट का रखिए, जिसमें आते हैं आपके रोटी और चावल। नॉर्मल डाइट में हम इसको अपना कार्बोहाइड्रेट का सबसे बड़ा सोर्स मान रहे हैं। तो हम रोटी और चावल, जैसे मैंने अभी आपको बताया कि हमारे दाल, सब्जी, फल सभी चीज़ों में कार्बोहाइड्रेट होते हैं, तो इसीलिए जो हमारे कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट जो हमें रोटी और चावल से मिलते हैं, इनका पोर्शन आप जितना कम रखोगे उतना आपको वेट लॉस करने में हेल्प मिलेगी। तो अभी आपने क्या किया, चावल या रोटी ले लिया। अब दूसरी चीज़ हमारी डाइट में आती है प्रोटीन, जो कि आपको वेट लॉस में हेल्प करती है क्योंकि आपके मसल्स को ग्रो करती है। तो अभी प्रोटीन के लिए अगर आप वेजिटेरियन हैं तो आपके पास प्रोटीन के सोर्स हैं दूध, पनीर, सोया, आपके नट्स, सीड्स, ठीक है, इन चीज़ों में प्रोटीन होता है। तो आपने क्या किया, एक पोर्शन आपने कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट का ले लिया। मान लीजिए आपने एक रोटी ले ली या आपने एक छोटी कटोरी से एक कटोरी आपने चावल ले लिए। अब हमें यहाँ पे लेना है दाल।
ठीक है। दाल में आप मूंग का दाल, अरहर का दाल, मसूर, चने, राजमा, छोले, कुछ भी आप कोई भी दाल एक ले सकते हैं। मान लीजिए राइस लिया है, एक छोटी कटोरी से एक कटोरी आपने राइस लिया है तो उसी कटोरी से डेढ़ कटोरी आप दाल ले लीजिए, ठीक है। तो ये हो गया आपका प्रोटीन। अगला जो चीज़ हमें देखना है दैट इज फाइबर, जो कि हमें मेनली मिलता है हमारे फल और सब्जियों में, साथ में सीड्स में, ठीक है। तो अभी अगर आप सब्जी ले रहे हैं तो आप सब्जी ले सकते हैं, सब्जी अगर नहीं ले रहे हैं तो एक बड़ा पोर्शन आप फाइबर का रखिए, जिससे आपको अच्छी क्वांटिटी में कार्बोहाइड्रेट्स यानी कि आपको एनर्जी भी मिल जाएगी और प्लस आपके पेट को क्लियर करने में भी ये काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं। तो एक बड़ा अमाउंट सलाद का अपनी प्लेट में रखिए। और लास्ट चीज़ आती है फैट्स, इनकी भी हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, बिकॉज अगर फैट्स हमारी बॉडी में नहीं होंगे तो ना तो हमारी स्किन में चमक होगी, ना हमारे बालों में चमक होगी और ना ही हमारी बोन्स मजबूत बनेंगी। तो आपको क्या करना है, आपको एक चम्मच घी का इस्तेमाल अपने खाने में ज़रूर करना है। और यहाँ पे आपको ध्यान ये भी रखना है कि जब आप खाना कुक कर रहे हैं उस वक्त या तो आप बिल्कुल भी तेल का इस्तेमाल मत कीजिए, या फिर आप मिनिमम यानी कम से कम मात्रा में घी या तेल का इस्तेमाल कीजिए, लेकिन ऊपर से एक चम्मच देसी घी आप ज़रूर डालिए। तो ये तो बात हो गई आपकी एक नॉर्मल प्लेटिंग की। इसके अलावा पूरे दिन में आपको कैसे इन चीज़ों को बैलेंस करना है, जैसे मैंने आपको बताया, रोटी और चावल का प्रपोर्शन आप ज़रूर रखिए, लेकिन थोड़ा कम अमाउंट में रखिए। कोशिश कीजिए जो रोटी या चावल आप खा रहे हैं वो अपने लंच में खाएं, डिनर में आप इसको खाना अवॉइड कीजिए। डिनर में क्या खाना है वो भी मैं आपको आगे बताऊंगी। दाल आपने ले लिया, सब्जी सब्जी या सलाद में से कोई भी एक ऑप्शन आप ले सकते हैं या दोनों चीज़ें भी आप ले सकते हैं। गुड फैट्स के लिए आप घी का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप नट्स और सीड का इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे बादाम है, अखरोट है या चिया सीड्स हैं, सब्जा के बीज हैं, मेलन सीड्स हैं, इनका इस्तेमाल आप डेफिनेटली कीजिए। फैट्स का बहुत अच्छा सोर्स है। यहाँ मैं आपको एक चीज़ बता दूं, कोई भी चीज़ आपको एक्सेस क्वांटिटी में नहीं खानी है, यानी कि ज़रूरत से ज़्यादा नहीं खानी है। आपकी जो भी कैलोरी की रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से आप खाइए। अब आप बोलोगे हमें कैसे पता चलेगा हमारी कैलोरी की रिक्वायरमेंट क्या है, इसके लिए सिंपल आप अपना बीएमआई और बीएमआर कैलकुलेट कीजिए, इससे आपको कंप्लीट आइडिया लग जाएगा कि आपकी कैलोरी की रिक्वायरमेंट क्या है। बीएमआई से आपको ये पता चलेगा कि आपको कितना वजन घटाने की ज़रूरत है और बीएमआर से आपको ये पता चलेगा कि आपकी कैलोरी की रिक्वायरमेंट कितनी है, ठीक है। तो ये आपने कैलकुलेट कर लिया। इन सब चीज़ों के अलावा आपको पानी भरपूर मात्रा में पीना है। एक दिन में आप कम से कम 8 से 10 ग्लास पानी विदाउट फेल ज़रूर पीजिए। प्रोटीन का इंटेक कंप्लीट करने के लिए आपको डेयरी प्रोडक्ट्स, सोयाबीन, दाल, राजमा, चने, छोले, बीन्स, इस तरीके की जो सब्जियां हैं, ये जो दालें हैं, वो आपको आपकी डाइट में ज़रूर रखनी चाहिए और ये सारी चीज़ें आपको सही पोर्शन में रखनी चाहिए। फाइबर को कंप्लीट करने के लिए सलाद और फल का सेवन आप ज़रूर करें। एक दिन में कम से कम 200 ग्राम सलाद या फल का सेवन आप ज़रूर करें। इस तरह से अगर आप एक बैलेंस डाइट लेते हैं और इन चारों चीज़ों को सही तरीके से अपनी डाइट में अगर आप रखते हैं तो डेफिनेटली आपको वेट लॉस में भी हेल्प मिलेगी और ये आपकी बैलेंस डाइट होगी, यानी कि जो आपको बीमारियां होने का खतरा होता है या न्यूट्रिशन की जो डेफिशिएंसी आपकी बॉडी में क्रिएट हो जाती है वो भी नहीं होगी। कोई भी अदर सप्लीमेंट लेने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी अगर आप एक balanced diet लेते हैं। यहाँ पे आपने एक चीज़ और ध्यान दी होगी कि इस पूरी डाइट में कहीं भी आपके चिप्स, कुरकुरे, नमकीन, बिस्किट इनके लिए जगह नहीं है। डेफिनेटली इनके लिए जगह नहीं है, क्योंकि जब हम ये छोटी-छोटी चीज़ें खाते हैं ना, देखने में ये पीसेस में छोटे-छोटे लगती हैं, लेकिन इनमें कैलोरी बहुत हाई होती है और सिर्फ इन्हीं की वजह से हमारा वजन घटता है। अगर आप सिर्फ दो रूल अपनी ज़िंदगी में फॉलो कर लें कि आप कोई भी पैकेट वाला या प्रोसेस्ड खाना नहीं खाएंगे, प्लस जो घर का खाना खाएंगे उसको भी बहुत एक्सेसिव अमाउंट में, यानी बहुत ज़्यादा मात्रा में नहीं खाएंगे। अगर आप ये दो रूल फॉलो कर लेते हैं तो आपका वजन कम होने से आपको कोई नहीं रोक सकता। डेफिनेटली आपका वजन कम होगा, डेफिनेटली आप अपने वेट को मेंटेन करके रख पाएंगे। वेट हमारा जैसे एक बार घट गया, दोबारा कब बढ़ता है? जब हम एक्सेस अमाउंट में खाना शुरू कर देते हैं या फिर हम बहुत ही उल्टी सीधी चीज़ें खाना शुरू कर देते हैं, जैसे पिज़्ज़ा है, बर्गर है, भटूरे है, पूड़ी है, ये सब खाना शुरू कर देते हैं, तो हमारा कम हुआ वजन भी अचानक से बढ़ जाता है। इन दो रूल्स को आप फॉलो करो, ज़िंदगी भर आपका वजन नहीं बढ़ेगा। I hope कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी, जानकारी ज़रूर पसंद आई होगी। कोई भी अगर डाउट रह गया है कमेंट करके ज़रूर पूछिए। अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, fit रहिए। Thank you.